वनकम, वंदनम, स्वागत, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपकी प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian Express के Editorial Idea और एक्सप्लेनेशन पेज के डिस्कशन पे। आज हम आर्टिकल देख लेते हैं, 6th March, मार्च है 2024। आज दो तीन आर्टिकल्स हैं जो काफ़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, तो देख लेते हैं। सबसे पहले राइट साइड में जो ये आर्टिकल है, इसमें ये क्या है कि अभी सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया है किस पे, जो आपके एमपीज़ और एमएलएज़ होते हैं उन्हें कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ से जो एक प्रिविलेजेस मिले हुए हैं। क्या प्रिविलेजेस हैं, जैसे मैं आपको एक बेसिक बता देती हूँ, मुद्दा सारा हम इशू कर, इशू डिस्कस कर, करेंगे, लेकिन उससे पहले आप एक आर्टिकल 105 और आर्टिकल 194, ये एमपीज़ के लिए, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए, और ये MLAs member of legislative assembly, ये स्टेट के लिए और ये सेंटर के, जो पॉलिटिकल पार्टी से सेलेक्ट होके जाते हैं आपके एमपीज़ और एमएलएज़, इनके पास एक राइट है। क्या राइट है इनके पास? ये राइट कह लो या प्रिविलेजेस कह लो, जो कॉन्स्टिट्यूशन, जो आपका मूल कॉन्स्टिट्यूशन है वो देता है कि अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, सॉरी जो असेंबली है इनकी, चाहे वो सेंटर की असेंबली हो या स्टेट की असेंबली हो, ठीक है, सेंटर की तो पार्लियामेंट हो गई और स्टेट की हो गई आपकी स्टेट असेंबली, है ना। अगर वहाँ पे ये कुछ भी बोलते हैं, ठीक है, कुछ भी अगर वर्डिक्ट देते हैं या कुछ अगेंस्ट या क्रिटिसिज्म करते हैं या कोई रिपोर्ट पब्लिश करते हैं, या फिर अगर जैसे इसके साथ साथ अगर कोई ऐसा होता है कि कोई ब्राइब लिया है इन्होंने, पैसा लिया है या कुछ भी ऐसा कोई बात आती है, तो इन पे एक्शंस नहीं उठाए जाएंगे। किस पे? जो आपके एमपीज़ और एमएलएज़ हैं। ये किसके तहत है? ये 105 और 194 के तहत है। इन्हें एक प्रिविलेज दिया गया है। बेसिकली आपको भी लगेगा कि यार ऐसा प्रिविलेज क्या, ये तो बहुत गलत है, है ना। क्योंकि देखिए जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था ना, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी उनमें इन एमएलए एमपीज़ को देने का मोटिव ये था कि इससे पहले हम क्या है, ब्रिटिशर्स के अंडर में थे। तो ब्रिटिशर्स के समय में हम ब्रिटिश पार्लियामेंट जो था ना, ब्रिटिश का जो पार्लियामेंट था, उसमें हमारे पास राइट्स नहीं होते थे। आपको भी पता होगा, आपने मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा होगा, एक्ट्स में पढ़ा होगा, हमारे पास राइट्स नहीं थे कि हम अपनी आवाज़ों को उठा सकें, वहाँ कुछ बोल सकें, वहाँ क्वेश्चन मार्क कर सकें, ये चीज़ें हमारे पास नहीं थी। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है उसने ये जो एमपीज़ और एमएलए हैं, क्यों? क्योंकि यही लोग हैं जो लोग लोगों के यानी जनता के रिप्रेजेंटेटिव हैं, है ना, उनकी तरफ से ये रूल करते हैं, रिप्रेजेंटेटिव, तो इनके पास ये राइट्स होना चाहिए बोलने का या एक्शंस उठाने का, ठीक है। इसी के अंडर में ये राइट्स इन्हें दिया गया था और ये बोला गया था कि जो है इन पे कोई भी जुडिशरी, मतलब जुडिशरी या कोई भी जो केस है वो फाइल नहीं होगा, ठीक है। ये एक बेसिक प्रिविलेज है। अब बात कहाँ आती है, देखिए बात कहाँ आती है, 1990 का टाइम पीरियड है ये। <clears throat> इसमें थोड़ा सा जो केस स्टडी इसमें बताइए, पीछे बैकग्राउंड में बता देती हूँ, वैसे मैं आपको स्टोरी फॉर्म में बताती हूँ। देखिए बात ना 1993 की है। उस समय ना सेंट्रल में गवर्नमेंट की थी नरसिम्हा राव की, पीवी नरसिम्हा राव की, ठीक है। और ये वैसे थे कांग्रेस पार्टी के, ठीक। अब क्या हुआ, आ, उस समय जो है, हाँ, उस समय पूरे स्टेट्स में आपको पता है राज्यसभा के लिए मेंबर्स सेलेक्ट होते हैं, इलेक्ट किए जाते हैं उन्हें, ठीक है। आ, कैसे राज्यसभा के मेंबर्स कैसे जाते हैं, आपकी जो स्टेट असेंबली है, है ना, उसके जो ऑलरेडी इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं ना, ऑलरेडी इलेक्टेड मेंबर्स, उनमें वोटिंग होती है, ठीक है। और उन वोटिंग में से हर स्टेट के अपनी अपनी सीट्स हैं, उसमें डिसाइड होता है कि कौन कौन से मेंबर्स, जैसे किसी किसी स्टेट में दस है, किसी में बीस है, कि ये लोग राज्यसभा में जाएंगे। उस मेंबर्स के, उस दस से बीस मेंबर्स, जैसे फॉर एग्जांपल एक स्टेट का दस से बीस मेंबर की सीट्स है, तो स्टेट असेंबली में जो ऑलरेडी इलेक्टेड हैं उनमें से सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। वो मेंबर, जैसे फॉर एग्जांपल आप मान लीजिए ये स्टेट ए है, इसके पास स्टेट लेजिस्ल स्टेट इलेक्शन से इलेक्टेड, यानी नॉर्मल जो इलेक्शन होता है उससे इलेक्टेड लोग कितने हैं, 500 लोग हैं। अब 500 में से जो है 200 लोग आपके, मैं हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, सब समझाने के लिए बता रही हूँ, 500 लोग हैं जो इलेक्शन से सेलेक्ट होके आए स्टेट असेंबली में, ठीक है। इसमें से 200 लोग जो है राज्यसभा यानी सेंटर के लिए सेलेक्ट नॉमिनेट होते हैं। तो ये सेलेक्टेड पर्सन में से ही वापस वोटिंग होती है, उनमें से 200 लोगों को सेलेक्ट किया जाता है जो राज्यसभा भेजा जाता है, ठीक है। ये इलेक्शन हो रहा था उस समय, कब की बात है ये, ये है 1993 में। एक्चुअली ये केस किसका है, ये है केस झारखंड का, ठीक है, झारखंड का। तो 1993 में जब स्टेट में ये हो रहा था ना, तो उससे पहले क्या कर दिया, वहाँ की जो मेनली पार्टी थी उस समय पार्टी थी अपनी खुद की सरकार के अगेंस्ट में उन्होंने नो कॉन्फिडेंस मोशन पास कर दिया। उस समय कौन थे, पी पीवी नरसिम्हा राव जो सेंटर में गवर्नमेंट थी, उन्हीं की पार्टी थी कांग्रेस, किसमें, स्टेट में भी। तो उसके अगेंस्ट में नो कॉन्फिडेंस मोशन पास कर दिया। और इसमें ये माना जाता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन मतलब क्या होता है, स्टेट असेंबली में जो पार्टी है ना, उसको, उसके जो मेंबर्स हैं, एम एल एज़ हैं, इन्होंने क्या करा, इन्होंने मेंबर एम एल ए ने ऑपोजिशन पार्टी से पैसा लेकर, है ना, पैसा लेकर इन लोगों ने जो पार्टी है यानी कांग्रेस जो पार्टी है इसको धोखा दे दिया। और इससे क्या हुआ कि जो कांग्रेस है वो आपके स्टेट असेंबली में अपने आप को पूरा नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है पास नहीं कर पाई। मतलब बेसिकली ये है, क्योंकि नो कॉन्फिडेंस मोशन में क्या होता है कि आपको अपना जो है विश्वास मत या फिर आपको मेजॉरिटी आपको प्रूव करना पड़ता है। ये जो एक पार्टी यानी जो पार्टी जीत के आती है, बहुमत के साथ जो जीत के आती है किसी भी स्टेट में, जो मेजॉरिटी के साथ, एक मिनट, जो मेजॉरिटी के साथ जीतती है ना, चाहे वो स्टेट हो या सेंटर हो, उसको चेक किया जाता है किसके द्वारा, ऑपोजिशन के द्वारा, क्या कि vote of vote of confidence के तहत, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के तहत इन्हें बताना होता है कि आप आपके पास जितने भी वोट हैं एम पी एम एल एज के, वो कंफर्म है या नहीं है। तो उस समय क्या हुआ, वहाँ उनमें जो कांग्रेस की पार्टी की एक मेंबर थी शिबू सोरेन ने अगेंस्ट वोट करा था पीवी नरसिम्हा राव, उनकी खुद की पार्टी के। तो मतलब क्यों, क्योंकि इन्होंने ऑपोजिशन से पैसा लिया था, ठीक है, अपनी पार्टी को गिराने के लिए। तो ये केस 1993 में था, उस समय ये सुप्रीम कोर्ट में केस गया था। तो जब सुप्रीम कोर्ट में केस गया ना, ये शिबू जनता मोर्च मुक्ति जनता मुक्ति मोर्च पार्टी है ये झारखंड की, उसी से ये शिबू थी, ठीक है, उनकी लीडर। उन्होंने जो है अपने ही ऑपोजिशन पार्टी से नरसिम्हा राव के अगेंस्ट में वोट कर दिया था। बेसिक रीज़न ये स्टोरी थी। तो वहाँ से अब बात मुद्दा ये उठता है कि भैया जो एमपीज़ और एमएलएज़ हैं, ठीक है, एमपीज़ और एमएलएज़ हैं, ये ऑपोजिशन पार्टी से पैसा लेकर अपने ही पार्टी के खिलाफ जो है आवाज़ उठा लेते हैं या दल बदल कर लेते हैं, या फिर दल बदल किए बिना भी जो है नो कॉन्फिडेंस मोशन जैसी चीज़ों में सरकार को गिरा देते हैं, ठीक है, मतलब ब्राइब ले लेते हैं, मेन चीज़ ब्राइब ले लेते हैं। और इसके अगेंस्ट में कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी वो नहीं है, सोल्यूशन नहीं है। क्यों? क्योंकि 105 और 194 के तहत स्टेट स्टेट पे और ये सेंटर पे जो आपके एमपीज़ और एमएलएज़ होते हैं उन्हें प्रिविलेजेस मिले हुए हैं आर्टिकल 105 और 194 के तहत। तो यही मामला सुप्रीम कोर्ट में गया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने 1994 का, जब 1993 में जो मामला गया तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई ये तो प्रिविलेज मिली है और ये इन्हें कॉन्स्टिट्यूशन से मिली है और ये सही भी है क्योंकि ये इनका राइट है, है ना, तो इसमें तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं। और उस समय जो जज बेंच बैठी थी ना, वो आपकी बैठी थी थ्री इस टू टू की बेंच, यानी तीन तो जज ने हाँ सही बोला इसको और तीन ने अगेंस्ट किया था, तो ओवरऑल मेजॉरिटी तो तीन थी। तो फिर उस समय ये केस बंद हो गया कि बोल के कि ये एमपी और एमएलए का जो है प्रिविलेज है, ये कुछ भी करेंगे, बोलेंगे, क्रिटिसाइज़ करेंगे, इसको जो है इसके ऊपर केस नहीं होगा, ठीक है। ये तो मामला था 1993 का, 26 साल पुराना केस। अब क्या हुआ, अब वापस से 2012 में ये केस वापस सुप्रीम कोर्ट में एक बार गया था और 2012 का जो केस है वापस इसी मुद्दे को अब जाके 2024 में सुप्रीम कोर्ट ने मंडे को, इस मंडे को फाइनल डिसीजन दे दिया है, जिस केस का नाम है आपका जजमेंट इन पीवी नरसिम्हा राव, ठीक है। और तीन दो के रेशो में जो केस हुआ था 1998 में, अब उसी को ही वापस अब जो है आपके चंद्रचूड़ मिस्टर जो जो है आपके सीजीआई हैं चंद्रचूड़ के अंडर में सात बेंच की जज बैठी थी, ठीक है, एक मिनट, ये सात जज की बेंच बैठी थी। इन्होंने ये बात बोली है, इन्होंने ये बात बोली है कि भैया जो एमपी को जो 105, एक मिनट, एमपीज़ को जो 105 और एम एल एज़ 1945 को जो मिला हुआ है ना, ये सीधा सीधा करप्शन और ब्राइबरी को बढ़ावा देता है, ठीक है। और जो चीज़ हमारा जो फाउंडेशन है, यानी हमारे मेंबर्स का जो फाउंडेशन है इंडियन पार्लियामेंट्री को, उसको ही इरोड करता है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है सीधा सीधा गलत है और इसके लिए जो है ये, और सबसे बड़ी बात ये हमारे जो रिस्पॉन्सिबल रिस्पॉन्सिव और जो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है उसी को ये ख़त्म करता है, डिप्रिवाइज करता है। तो इसीलिए इन्होंने सात जज की बेंच ने क्या कहा कि आपका जो ये 105 और 194 जो है ये गलत है एमपी और एमएलएस के लिए, ये प्रिविलेज पे। तो इसके बेसिस पे जो है अब जो है एक्शन हो सकते हैं। अगर दैट मीन्स अब जो है एमपी या एमएलए पे अगर कोई केस आता है कि इन्होंने कोई ब्राइब लिया है या इन्होंने ऑपोजिशन पार्टी से पैसा लिया या कोई बात ली, कोई रिपोर्ट पब्लिश किया, तो कुछ भी होगा तो अब इन पे एमपी और एमएलए पे जो है एक्शंस होगा। यही पूरा मुद्दा था अभी जो मंडे को वर्डिक्ट आया है सुप्रीम कोर्ट का फाइनली, ठीक है। तो यही पूरा केस है, आप याद रखना। आर्टिकल है 105 और 194, मतलब आपको मेनली पढ़ना है एक बार जो मिनिस्ट्रीज़ होते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, उनके सेंटर और स्टेट लेवल पे जो प्रिविलेजेस मिले हैं वो क्या क्या हैं, आपको एक बार रिवाइज़ करना होगा। ये मुद्दा मैंने आपको बेसिकली समझा दिया कि ये है क्या, उसी के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने बताया। और ओवरऑल सुप्रीम कोर्ट ने ये भी बताया, देखिए यहाँ पे ये चीज़ मेंशन करी है कि हमें जो ये राइट दिया था ना वो इसलिए दिया गया था क्योंकि हम जब ये पार्लियामेंट्री हमारी जो पहले थी यानी ब्रिटिशर्स के टाइम पे थी, उस समय जो यूके था, यूके यानी ब्रिटिश का पार्लियामेंट था, वो हमारा अपने राइट्स को दबा देता था। हम अपने राइट्स के लिए बोल नहीं पाते थे, क्वेश्चन नहीं कर पाते थे, क्योंकि पार्लियामेंट्स में मेंबर्स किन के होते थे, ब्रिटिशर्स के होते थे, इंडियंस बहुत कम होते थे। इंडियंस अपना जो है अपनी कोई भी बात अगेंस्ट नहीं उठा सकते थे, क्वेश्चन मार्क लगाना या उनके अगेंस्ट पूछना कि भैया हमारा राइट क्या है, ये सब नहीं था। तो इसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए हमने अपने जो लेजिस्लेटिव है उनको एक मौका दिया, एक अपॉर्चुनिटी दी, है ना। लेकिन उसका फिर ये मिसयूज़ हो रहा है, है ना। तो उसी चीज़ को लेकर उन्होंने कहा कि ये चीज़ गलत है और ये कहीं नहीं माना जाएगा कि कोई भी लॉ मेकर, देखिए ये चीज़ तब गलत मानी जाएगी जब किसी भी लॉ मेकर्स को उसके काम को करने में, उसकी जो ड्यूटीज़ है उसको करने में वो दिक्कत आ रही हो। जैसे फॉर एग्जांपल कोई एमपी है या फिर एमएलए है, ठीक है, उसने अपने पार्टी में या कोई चीज़ गलत हो रही है, उसने वो चीज़ उसके अगेंस्ट बोली है या बताया है, तब तो आप इसको गलत नहीं कह सकते क्योंकि वो अपनी ड्यूटी कर रहा है, क्योंकि वो किसके लिए जिम्मेदार है, लोगों के लिए, पीपल के लिए वो जिम्मेदार है, ठीक है। लेकिन ये तो उल्टा हो रहा है, यहाँ तो ये ऑपोजिशन से लेकर खुद की पार्टी गिरा रहे हैं और ये इसके साथ मिल जा रहे हैं, है ना। तो ये चीज़ गलत है। तो इसी चीज़ को लेकर इसमें बात बताई गई है ओवरली।
और राइटर और सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बात बोली कि देखिए जो इनको राइट मिला है ना, ये जो प्रिविलेजेस मिले हैं, बेसिकली अगर कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से देखा जाए तो आर्टिकल 14 का ये वॉयलेशन है। क्यों? आर्टिकल 14 क्या कहता है? राइट टू इक्वालिटी है भाई, भाई सभी समान है, यहाँ पे कोई भी स्पेशल जो राइट्स हैं वो नहीं मिलेगा, ठीक है। ये इसका एक तो वायलेशन कर रहा है, लेकिन उसके बाद भी जो है ये चीज़ उन्हें दी गई है। क्यों? क्योंकि इन सर्वेंट्स को जब दिया गया था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, मैंने आपको बोला ना, ये आप पहले के माइंडसेट से पढ़िए, आप पहले इंडिपेंडेंस से पहले हमारा जो माइंडसेट था टूवर्ड्स हमारे पब्लिक सर्वेंट, उस माइंडसेट से दिया गया था, लेकिन उसका मिसयूज़ हो रहा है। तो राइटर यही बता रहे हैं कि देखिए, लेकिन हाँ इसका जो है कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि जो मंडे की रूलिंग आई है ना वो कहीं अपोजिशन को और जो ऑलरेडी वल्नरेबल है उसको मिसयूज़ करने के लिए भी ना हो जाए, ये भी चीज़ जो है ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ आप देख-, देखोगे तो यहाँ पे ये है, सुप्रीम कोर्ट ने ये भी बात बोली है कि जो मंडे का वर्डिक्ट है ना, कहीं ऐसा ना हो जाए जो अपोजिशन ऑलरेडी वल्नरेबल है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कुछ दिन पहले बहुत सारे एमपीज़ को जो है टर्मिनेट कर दिया गया था हाउस से। कहीं ऐसा ना हो जाए कि ये लोग इस चीज़ का जो है मिसयूज़ करें, ठीक है। जो आपकी अपोजिशन, आपकी जो रूलिंग पार्टी है, इस चीज़ का ध्यान रखना भी ज़रूरी है, ठीक। कहीं ऐसा ना हो कि ऑपोजिशन के पार्टीज़ पे बोल दिया कि ये जो मेंबर हैं इन लोगों ने ब्राइब लिया है या ये कुछ ऐसा बोल रहे हैं, है ना। तो ओवरऑल सुप्रीम कोर्ट भी ये बात बोल रही है कि हमें जो है ना, हमें जो है ना पार्टी या कोई भी जो काम करना चाहिए वो एक बिल्कुल ही डिबेट, डेलिब्रेशन और एक्सचेंज ऑफ Ideas के साथ पार्लियामेंट को चलाना है। क्योंकि आपको पता है कि कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट भी बोल रही है कि अभी जिस हिसाब से हमारा जो पार्लियामेंट है ना उसमें ओपनली कोई भी डिस्कशन नहीं हो रहा, ना डिबेट हो रही है, ना डिसएग्रीमेंट हो रहा है हाउस के अंदर में, ठीक है। तो ये चीज़ जो है गलत तरीके से हो रहा है, कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रही है सुप्रीम कोर्ट हमारी, ठीक है। तो यही ओवरऑल आर्टिकल था इसमें, ठीक। और ठीक है, तो देखिए पीछे से ना बहुत नॉइज़ आ रहा है, मैं भी इधर उधर देख रही हूँ, लेकिन प्लीज़ अगर वॉइस आ रहा है थोड़ा सा बैलेंस कर लीजिए, ऊपर कंस्ट्रक्शन चल रहा है ना, तो ठीक। देखिए नेक्स्ट आर्टिकल हम चलते हैं। इस आर्टिकल में क्या है, देखिए आपको पता होगा कि अभी फ्रांस ने ना एक बहुत अच्छा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट लेके आए हैं। अबॉर्शन करना फ्रांस में अब कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हो गया है, जो चीज़ पहले नहीं थी, ठीक है। इसमें राइटर जो है ये बताना चाह रही हैं, इन्होंने अपनी एक बुक भी लिखी थी, अ, 1963 पे थी ये बुक, किस पे कि फ्रांस में अबॉर्शन करना कितना गलत था। ये राइटर थी एनी एरोनक्स, ये नो, नोबेल प्राइज़ प्राइज़ मिला भी है इन्हें, ठीक है। और 1963 में ये बता रही हैं जब ये 23 साल की थी कि उस समय अबॉर्शन ये बताना कि मैं अगर प्रेग्नेंट हूँ तो उस समय फ्रांस में इतना बुरा था कि उसको जो है हैंग कर दिया जाता था, ठीक है, स्टेट में हैंग कर दिया जाता था या फिर उसको जेल भेज दिया जाता था या मौत यानी मार दिया जाता था कि आप अबॉर्शन या प्रेग्नेंट होना या इलीगली होना ये चीज़ गलत मानी जाती थी। लेकिन आज के टाइम पे जो चेंज आया है वो बहुत ही तारीफ़ के काबिल है, राइटर कह रही हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है ये दिया गया है, बना दिया है फ्रांस में कि अब जो है आप अबॉर्शन करा सकते हो, ठीक है। ये सबसे पहले फ्रांस में जो है 2008 में आया। उसके बाद जो है ये 90, वैसे लीगलाइज तो 1975 से हो गया था, लेकिन ये अमेंडमेंट इसमें 2008 में किया गया और अब फाइनली जो है हो गया 2023 में, ठीक है। अब जो है सबसे बड़ी बात राइटर यहाँ बता रही हैं कि फ्रांस ने तो किया किया, लेकिन उसके साथ पता है हंगरी में भी इस बात की डिमांड उठने लगी, सेम पोलैंड हो गया, और इसके अलावा यूएस के सुप्रीम कोर्ट में भी ये चीज़ क्वेश्चन उठने लग गए कि भैया जो अबॉर्शन है वो तो हमारा पर्सनल मैटर है, ठीक है, अबॉर्शन करना इसमें स्टेट का कोई इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। तो एक ये चीज़ है। खैर इसके अलावा अगर आप देखोगे तो इंडिया की अगर हम बात करें ना, तो राइटर यहाँ ये बताना चाह रही हैं, देखिए एक सेम आयरलैंड में भी था 2018 में ही हो गया लीगल वो, और मैक्सिको में 2013। इंडिया की बात करें ना, देखिए इंडिया में आप पहले देखोगे जो फी, फीटल वाइबिलिटी है, यानी जैसे आपको पता होगा पहले जब फीमेल्स प्रेग्नेंट होती थी तो पहले ना रूरल्स एरिया में क्या अर्बन में भी बहुत होता था कि फीमेल्स को पहले टेस्ट करा लिया जाता था कि मेल है या फीमेल है बच्चा, है ना, और अगर पता चलता है कि वो फीमेल है तो, तो उसे अबॉर्ट करा दिया जाता था, है ना। तो उस चीज़ के लिए बोला होगा, जिसे सुना होगा भ्रूण हत्या, है ना, तो वो चीज़ बंद हुई। तो उस चीज़ की वजह से ही कहीं ना कहीं आ, सरकार ने उस पर भी बहुत सारे एक्शंस उठाए। तो राइटर कह रहे हैं वो चीज़ें हमने कंप्लीट करा, ठीक। इसके साथ साथ जो है अब जो है हमारे इंडिया के अंदर अगर आप देखोगे तो 2023 में, अभी जैसे आपको पता होगा 2021 के अंदर, इक्कीस के अंदर, हाँ I am not wrong, 2021 में ना आपका जो प्रेग्नेंट टर्मिनेशन प्रेग्नेंट टर्मिनेशन एक एक्ट है आई थिंक 1975 का, एक बार आप देख लेना, ठीक है। उसके अंदर इन्होंने बोल दिया कि अगर कोई फीमेल ट्वेंटी सिक्स वीक के अंडर में है प्रेग्नेंट, यानी ट्वेंटी सिक्स मतलब आप लगा लीजिए एक महीने में चार, आ, मतलब नियर अराउंड सिक्स मंथ से अंडर में है, नीचे है, कम है इसका, है ना, ट्वेंटी सिक्स वीक के आसपास, तो वो जो है अबॉर्ट करा सकती है अपनी प्रेगनेंसी, ठीक है। ये जो है इलीगल नहीं है, ये लीगल होगा। किसने बोला? ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला था 2021 में। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो अनबॉर्न चाइल्ड है उसके राइट्स को लेकर आप जो है ये नहीं बोल सकते, जो बच्चा पैदा ही नहीं हुआ और उसको लेकर कि भैया ये तो उसका राइट को आप मार रहे हो, जबकि उससे पहले तो उनकी मदर है, है ना, कि वो रखना चाह रही है या नहीं रखना चाह रही है, वो तो उनका जो है वो पर्सनल मैटर आ जाता है डीपली। ये किसने बोला है? सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोली थी इंडिया के कंटेक्स्ट में, ठीक है। तो वही सेम चीज़ जो है अब फ्रांस ने भी अप्लाई किया है और जो है उसने ये प्रूफ करा है कि ये पेट्रियार्कल या जो है इस चीज़ को बढ़ावा नहीं देती और मोरालिटी जो है ज़्यादा मैटर करती है वुमेंस में, और ये इनका खुद का डिसीजन है, वुमेंस खुद डिसीजन लेंगे कि उन्हें रखना है या नहीं रखना, ठीक है। तो ये ओवरऑल ओवरऑल आर्टिकल था। तो आप एक बार जो है एक बार वो जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो आर्टिकल है प्रेगनेंसी वाला, आप एक बार इसको रिवाइज़ कर लीजिएगा, ठीक है।
देखिए, एक आर्टिकल आपका जो है आइडिया पेज से है। इस आर्टिकल में पूरा पूरा टेंथ शेड्यूल के बारे में बताया है राइटर ने, ठीक है। इसमें क्रिटिसाइज़ किया है बेसिकली टेंथ शेड्यूल को ही पूरी तरीके से, और जो स्पीकर है जिनके पास पूरा पावर है टेंथ शेड्यूल का, उसमें है। आपको पता होगा, मैं एक बार ब्रीफ बता देती हूँ। टेंथ शेड्यूल जो है ना आपके 1984 में लाया गया था फिफ्टी वन अमेंडमेंट के द्वारा, ठीक है। ये मूल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, 1984 में फिफ्टी फोर्थ अमेंडमेंट के द्वारा लाया गया था। क्यों लाया गया था, क्या होता था पहले देखिए कि ना कोई ए पार्टी से है, ठीक है, वो क्या करता था, वो ए पार्टी से सेलेक्ट हुआ, कोई कैंडिडेट है ए पार्टी से सेलेक्ट हुआ, नाम कोई भी पार्टी रख लो, उसके बाद क्या करता था, वो जीतने के बाद ना तुरंत एक दो दिन बाद पार्टी छोड़ के वो बी पार्टी में शिफ्ट हो जाता था, ठीक है। और ये एक बार दो बार नहीं, और ऐसे कई बार बी से वो कई बार सी में भी चला जाता था। तो ऐसे ना लूप चलता रहता था कि बंदे जो एमपी या एमएलएज हैं, सेंटर हो स्टेट हो, ये पार्टी जंप करना शुरू करे गए थे। और इसी समय एक टर्म आया था आया राम और गया राम, आपने सुना होगा, है ना। और आज भी काफ़ी कुछ लीडर्स पे ये नाम प्रोमिनेंट है, मैं नाम लेना नहीं चाहूँगी। आपको पता होगा रिसेंटली भी कुछ स्टेट्स में हुए हैं ये, जिसमें पार्टी कुछ और पार्टी से आपने कोलिएशन किया लेकिन आपने फिर छोड़ के आप दोबारा वापस दूसरे पार्टी में चले गए। तो उसी चीज़ को रोकने के लिए जो है टेंथ शेड्यूल लाया गया था 1984 के आसपास, ठीक है। तो शुरू करते हैं, क्या है राइटर बता रहे हैं। तो राइटर देखिए इसको बता रहे हैं, जैसे हमने राइटर का कहना है कि हम मानते हैं ना कि the law is an ass, यानी कहते कई बार कहते हैं ना कि जो कानून है ना, एक मिनट, हम्म देखिए कई बार राइटर बता रहे हैं कि कई बार हम कहते हैं जैसे कानून ना आपका गधा है, ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे बार बार बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि राइटर यहाँ पूरी तरीके से आपका जो टेंथ शेड्यूल है उसको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, क्योंकि टेंथ शेड्यूल के आप जो प्रोविजंस देखोगे और उनकी जो हरकतें देखोगे वो एक बहुत अलग है। क्योंकि इंडियन सोसाइटी या इंडियन गवर्नमेंट में क्या होता है कि लोग टेंथ शेड्यूल होने के बावजूद भी जो है बिल्कुल आराम से जो है पार्टी बदलते हैं और उन पर कोई एक्शंस भी नहीं होता है, है ना। तो वो चीज़ बता रहे हैं, जैसे यहाँ कहीं ना कहीं राइटर ये कह रहे हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में है ना, अब जैसे 1967 से आप ले लो, कुछ लोग जैसे गया लाल, यानी पुअर जो लाल, यहाँ पे लाल गया लाल का नाम यूज़ किया है राइटर ने, इन्होंने बोला कि लाल जैसे पर्सनालिटी ऐसे होती हैं जो हर एक दिन जो है, हर एक दूसरे दिन जो है पार्टी चेंज करते हैं। क्यों वो चेंज इसलिए करते हैं क्योंकि 1984 में आपके एंटी डिफेक्शन लॉ या फिर आप ये बोलो टेंथ शेड्यूल में जो आपका ये टेंथ शेड्यूल में जो है उसको एंटी डिफेक्शन लॉ बोलते हैं, उसके आने के बावजूद भी वो लोग जो है आराम से जो है पार्टी जंप कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जुगाड़ नाम की जो चीज़ है ना वो बहुत बड़ी है। इंडिया में जो जुगाड़ है, आपको पता होगा जुगाड़ मतलब आप टेम्प्रेरी कुछ ना कुछ सोल्यूशन निकालना। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना कभी इंडियन का इंडियन का जो जुगाड़ है उसको मैच नहीं कर पाएगी ओवरऑल, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं कमियां बता रहे हैं कि टेंथ शेड्यूल में कितनी सारी कमियां हैं कि लोग इसका फ़ायदा उठाते हैं जो पार्टीज़ होती हैं, ठीक है।
तो राइटर ये बता रहे हैं कि देखिए अभी रिसेंटली जो है यहाँ पे ना मणिपुर का एक जजमेंट भी बता रहे हैं कि किस तरीके से वहाँ के जब लोकल पार्टी जो थी उसमें मेंबर्स ने, जो पार्टी के मेंबर्स हैं उन्होंने इस तरीके से डिस्क्वालिफिकेशन किया, यानी उन्होंने पार्टियाँ चेंज करी, तो उस पर वर्डिक्ट देना था किसको। आपको पता है कि जब आप ना स्टेट लेजिस्लेटिव हो या फिर आपका पार्लियामेंट हो, जब इस तरह का मामला आता है ना कि भैया जो पर्सन है वो पार्टी चेंज कर रहा है, तो इसका जो डिसीजन है आपको पता है कौन देता है, वो देता है स्पीकर, ठीक है। तो राइटर यहाँ ये बता रहे हैं जब मणिपुर में ये केस हुआ था एंटी डिफेक्शन लॉ का, तो वहाँ पे स्पीकर का काम था कि भैया फटाफट जो है स्पीकर इसका डिस्क्वालिफिकेशन का जो है रिजल्ट दे, लेकिन राइटर यहाँ ये बता रहे हैं कि यहाँ स्पीकर ने बहुत डिले किया है, ठीक है। और अगर हम बेसिक की बात करें कि कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज़ बताई गई है कि स्प्लिट करना क्या है, स्प्लिट यानी आप जो है एक पार्टी से, ठीक है, एक पार्टी से दूसरे पार्टी में जो आप स्प्लिट होते हो, ये कितना कॉन्स्टिट्यूशन को ख़त्म करता है, इस चीज़ को जो है डिस्क्राइब किया गया है अंडर डिस्क्वालीफाइड के अंडर में, ठीक है। तो राइटर ये बता रहे हैं देखिए कि ना आ, अब देखिए इसमें ना एक एक प्रोविजंस होंगे कि कोई भी अगर पर्सन है कि कौन कौन डिस्क्वालीफाई कहलाता है वो बताया है। देखिए अगर कोई टू थर्ड पर्सन है या टू थर्ड ग्रुप है, ठीक है, टू थर्ड ग्रुप है, वो किसी पार्टी से, अपनी पॉलिटिकल पार्टी से वो हट जाती है। फॉर एग्जांपल ए है, ठीक है, इसके जो टू थर्ड मेंबर्स हैं वो ए से हट के हट जाते हैं, वो अलग हो जाते हैं भाई, ठीक है, इस पार्टी से, तो वो लोग तब तक डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे जब तक, या फिर इनके ऊपर जो एंटी डिफेक्शन लॉ है तब तक काम नहीं करेगा जब तक ये हट तो गए कि भैया हमें ये ए पार्टी जो है छोड़नी है, इसके दो तीन मेंबर ने कहा, लेकिन इन्होंने छोड़ी है सिर्फ, ठीक है, ग्रुप को छोड़ा है, लेकिन इन्होंने अगर बाई चांस इस ग्रुप को छोड़ के कोई और पार्टी बी ज्वाइन कर ली ना, तो तो फिर इन पे एंटी डिफेक्शन लॉ लग जाएगा, ठीक है। तो राइटर यही बता रहे हैं यहाँ पे, पहली बात तो जब तक वो किसी पार्टी को मर्ज नहीं कर लेते हैं तब तक पहली बात तो पॉलिटिकल पार्टी में जो है उनका डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगता है, ठीक। इसके अलावा जो है एक और चीज़ जो है द हाँ, इसके साथ साथ जो है एक और चीज़, जो स्पीकर है ना, मतलब इसका जो फाइनल डिसीजन होगा है ना, वो कौन करेगा, स्पीकर करेगा। और स्पीकर जो है जुडिशियल रिव्यू के अंडर में है। जुडिशियल रिव्यू यानी जैसे फॉर एग्जांपल स्पीकर ने भाई किसी भी पार्टी के, ए पार्टी के दो बटा तीन लोगों ने पार्टी छोड़ दी, ठीक है, और इसने कहा कि ये डिस्क्वालीफाइड है और इन लोगों ने पार्टी भी ज्वाइन कर लिया, ठीक है, बी पार्टी ज्वाइन कर ली, तो इन्होंने कहा एंटी डिफेक्शन लॉ पे इस पर होगा। किसने डिसीजन दिया, स्पीकर ने दे दिया। तो इस पे ना पूरा पूरा जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। जुडिशियल रिव्यू यानी ये केस जो है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जा सकता है। वहाँ पे जो कोर्ट है ना वो आपके स्पीकर से पूछ सकती है कि आपने किस बेसिस पे, आपने किस बेसिस पे जो है इन लोगों को आपने डिस्क्वालीफाई किया है, ठीक है, यही जुडिशियल रिव्यू होता है, ठीक। तो राइटर यही बताना चाह रहे हैं कि देखिए टेंथ शेड्यूल में आपका जो है जुडिशियल रिव्यू भी है, ठीक है। और लेकिन ये बात तो है कि स्केड्यूल जो है आपका टेंथ शेड्यूल जो है ये रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाता है फ्री स्पीच के लिए, ठीक। और अगर पर्सन, कोई भी पर्सन अगर वॉलंटरी अगर वो गिविंग अप करना चाह रहा है किसी भी पार्टी से कि भैया कोई कोई पर्सन है और वो चाह रहा है कि मैं इस पार्टी को छोड़ना चाह रहा हूँ अपने मन मर्जी से कि हाँ मेरे को नहीं रहना इस पार्टी में, ठीक है, ठीक है। अब वॉलंटरी उस पर्सन ने पार्टी छोड़ दी, अब उस पर जब तक एंटी डिफेक्शन लॉ नहीं लगेगा, जब इंडिविजुअली वो जाके किसी और पार्टी पे ज्वाइन ना कर ले या कोई और उसको अट्रैक्ट ना करे ऑपोजिशन पार्टी में, ठीक है, एक ये चीज़ हो गई। इसके अलावा इसमें एक और चीज़ है, आपने सुना होगा विप नाम की चीज़। विप क्या होती है, देखिए मैं एक और चीज़ बता दूं, आप एक बार टेंथ शेड्यूल को रिवाइज़ कर लोगे ना तो आपको ये ईजिली समझ में आएगा। इसमें बहुत सारी चीज़ें सिक्वेंसली नहीं बताई है राइटर ने, इसलिए लाइन बाय लाइन पढ़ते टाइम हमें जो है इनका इन्हों ये क्या बताना चाह रहे हैं वो देख रहे हैं। बाकी आप एक बार टेंथ शेड्यूल को लक्ष्मीकांत से रिवाइज़ कर लीजिए, आपको और ईजिली समझ में आएगा ये कहना क्या चाह रहे हैं, ठीक है। इन्होंने क्या बताया, जैसे आपको पता होगा विप एक चीज़ होती है। विप क्या होता है, जैसे देखिए एक मिनट, विप क्या होता है, जैसे एक पॉलिटिकल पार्टी है ए, ठीक है, उसे कोई बिल पास करना है, है ना। अब बिल पास करना है तो इसे मेंबर्स चाहिए भैया, टू थ्री मेंबर्स तो चाहिए ही चाहिए इसके, और उन्हें प्रेजेंट होना होता है पार्लियामेंट में या स्टेट लेजिस्लेटिव में। अगर बाय चांस वो टू थ्री मेंबर्स या इतने मेजॉरिटी में मेंबर्स प्रेजेंट नहीं हुए ना, तो जो पॉलिटिकल पार्टी ए है ना वो अपने मेंबर्स को हटा सकती है या इन पे जो है अगेंस्ट केस कर सकती है on the basis of defection, या उन्हें पार्टी से हटा सकती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हटा इसलिए सकती है, जैसे एक मिनट, हाँ हटा इसलिए सकती है क्योंकि इन्होंने जो है पार्टी के अगेंस्ट में काम किया है, इन्हें एब्सेंट नहीं होना, या फिर जैसे कोई एब्सेंट नहीं हो सकता, या फिर इनका जो है वोटिंग में इनका वॉयलेशन नहीं कर सकता जिस गवर्नमेंट से आप बिलोंग करते हो, ठीक है। इसके साथ साथ जो है इन्होंने बताई, मतलब बेसिक बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स बताएं कि किस किस के साथ जो है एंटी डिफेक्शन लॉ जो है लागू होता है, है ना। इसके अलावा इन्होंने बात बोली है कि देखिए आजकल क्या होता है या फिर नॉर्मली जो है इसका किस तरीके से यूज़ करते हैं लोग। जैसे कोई पर्सन है, कोई भी इंडिविजुअल है, किसी पार्टी के अंदर है, तो वो क्या करता है, या तो इस तरीके से आ, किसी और पार्टी को ज्वाइन करने की बात करता है, या फिर वो मिसकम्युनिकेशन रखता है अपनी पार्टी में, या फिर अपनी पार्टी की जो भी मीटिंग्स होती हैं उसको ना अटेंड करना, या फिर गवर्नमेंट को धमकी देना कि वो अपने साथ ग्रुप मेंबर्स को मिला लेगा और पार्टी छोड़ देगा, ठीक है। तो इस जैसी चीज़ों के वजह से ही इन सबको रोकने के लिए ही जो है वो क्या है आपका एंटी डिफेक्शन लॉ है। क्योंकि देखिए कई बार ये केस पता है किसके साथ, जो मेजॉरिटी गवर्नमेंट होती है ना उसमें तो ये प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन जो कोलिशन गवर्नमेंट होती है ना, जैसे ए, ये तीन चार पार्टी ए बी सी, अब है ना इन तीनों ने मिलकर अपना जो है एक मेजॉरिटी बनाया है, तो उसमें क्या होता है कई बार जैसे सी पार्टी है वो इन्फ्लुएंस हो गई किसी ऑपोजिशन से, तो ये किसी चीज़ की डिमांड कर रही है कि ए से और बी से डिमांड कर रही है कि भैया आप मेरी डिमांड पूरी कर दो, नहीं तो मैं फिर भैया आप डी ग्रुप के साथ चला जाऊंगा। तो ये बहुत अक्सर मिलता है ये कोलिशन के लिए। तो उन्हीं चीज़ों को रोकने के लिए ही एंटी डिफेक्शन लॉ होता है। तो आप नहीं कर सकते हो इस तरीके से, ठीक है। लेकिन ये होती हैं, राइटर यही बताना चाह रहे हैं कि इस तरीके से चीज़ें होती हैं। अब जैसे अब ऐसी चीज़ों में क्या होता है कि स्पीकर के पास जो है एक्शन उठाने के लिए फोर्टीन दिन फोर्टीन डेज़ का टाइम होता है, ठीक है। या फिर स्पीकर जो है इससे कम इस कम इससे कम दिनों में फोर्टीन डेज़ में तो क्या होता है, आप नोटिस देते हो, जो स्पीकर है वही सबसे बड़ा हेड होता है डिस्क्वालिफिकेशन करने के लिए, वो नोटिस भेजता है कि भैया आपके जो ग्रुप है इतने सारे मेंबर्स को हम डिस्क्वालीफाई करेंगे। लेकिन अगर स्पीकर चाहे तो डिस्क्वालीफाई जो है वो दो से तीन दिन के अंदर भी जो है नोटिस भेज सकता है। यहाँ पावर किसके पास है, स्पीकर के पास है, ठीक है। इसके साथ साथ जो है डिस्क्वालिफिकेशन के अंदर ये भी चीज़ें हैं कि आप पर्टिकुलर कोई एक ग्रुप है, ठीक है, जैसे बी मान लीजिए रूलिंग में है, ठीक है। अब बी के कुछ मेंबर्स जो हैं, कुछ मेंबर्स मिलकर ए के साथ मिलकर क्या करते हैं, गवर्नर के पास जाते हैं और ये कहते हैं कि भैया जो है आप ऑपोजिशन गवर्नर के पास जाके आप बात कर रहे हो, मतलब या नहीं जो रूलिंग पार्टी है उसके कुछ मेंबर्स और जो ऑपोजिशन पार्टी है वो सब मिलकर जो है गवर्नर के पास जाके बात करना या गवर्नर के साथ ट्रैवल करना, बस में जाना, ये सब जी चीज़ जो है आपके एंटी डिफेक्शन लॉ के अंडर में आती है, आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये सब चीज़ें इसमें बताई गई हैं। इसके साथ साथ जो है, लेकिन राइटर यहाँ ये बता रहे हैं, देखिए ये सब चीज़ें जो हैं ये कंपोनेंट्स हैं, हमने जो भी अभी तक ये सब पढ़े ये सारे कंपोनेंट्स हैं कि एंटी डिफेक्शन लॉ जो है किस किस सिचुएशंस पे लगती हैं। लेकिन राइटर यहाँ ये बताना चाह रहे हैं रियलिटी अलग है। रियलिटी में अगर आप देखोगे ना तो बहुत ही अलग है, स्पेशली अगर आप स्पीकर की खुद बात करोगे ना, जो सबसे ज़्यादा डिसीजन लेता है, स्पीकर ही सबसे बड़ा हेड है, जबकि राइटर बता रहे हैं कि ये खुद डिस्क्वालीफाइड है, ये खुद जो है डिस्क्वालीफाइड है। क्यों? क्योंकि ये इसमें जो ये पर्सन होता है ना, ये खुद ट्रांसपेरेंट नहीं होता। या राइटर जो है इसको थोड़ा सा क्लेम कर रहे हैं, क्यों क्लेम कर रहे हैं आगे पता चलेगा। देखिए राइटर ये बताना चाह रहे हैं खुद जो स्पीकर है ना, ये उस खुद के पार्टी, जैसे फॉर एग्जांपल ए पार्टी है रूलिंग में, ठीक है, और स्पीकर कौन होता है, इसी पार्टी का मेंबर होता है। तो कहीं ना कहीं क्या होता है कि ये जो स्पीकर है ना, ये बायस्ड हो जाता है अपने मेंबर्स के लिए और जो ऑपोजिशन मेंबर्स होते हैं उनके लिए, ठीक है। ये राइटर का कहना है। जैसे अब राइटर ये बताना चाह रहे हैं कि जैसे अगर आप बात करोगे तो कई बार क्या होता है कि अब जैसे कि जो आपका ऑपोजिशन, आपका जो ये आ, वो है, हेड है, स्पीकर है, वो कभी-कभी क्या होता है कि अपनी जो रूलिंग पार्टी होती है इसके ऊपर कभी भी कोई भी अगर कोई आवाज़ या कोई क्वेश्चन उठाता है तो कई बार इसको ये इग्नोर करने की कोशिश करता है। और वहीं अगर आप जैसे ऑपोजिशन, अगर अपना आपकी पार्टी का कोई मेंबर ऑपोजिशन के आ, साथ मिलकर अगेंस्ट कर रहा है पार्टी का, तो आप जो है इसको बहुत डिले करते हो, आप कोशिश करते हो इस मामले को और डिले करने के लिए। तो मतलब यहाँ पे जो है ओरिजिनल पार्टी के अगेंस्ट में अगर कोई पर्सन जो है वोटिंग करता है तो आप उस केस में जो है एंटी डिफेक्शन लॉ लॉ देने की जगह जो है आप डिले करते हो, या आप कोशिश करते हो कि ये चीज़ थोड़ी टले, है ना। या फिर ये सोच लो कि अगर इनके फ़ायदे में होती है ना रूलिंग पार्टी के, तो एंटी डिफेक्शन लॉ जैसी चीज़ें जो है एबसेंट हो जाती हैं। ओवरऑल राइटर का जो है ये कहना है यहाँ पे। इसके अलावा राइटर ये बता रहे हैं कि अगर अगर ऐसा हो कि भैया ऑपोजिशन पार्टी पे या किसी खुद की पार्टी पे, जैसे खुद की पार्टी या किसी पर्सन के ऊपर ऐसा है कि खुद खुद की पार्टी को कोई मेंबर, जैसे फॉर एग्जांपल ये मान लीजिए आप ए पार्टी है, ठीक है, ए पार्टी रूलिंग में है, इसकी मेंबर्स को ऑपोजिशन पार्टी जो है अट्रैक्ट कर रही है कुछ बोलकर, तो अचानक से अब स्पीकर क्या करेगा, तुरंत इस पे बिजली की तरह काम करेगा और यहाँ पे जो है एंटी डिफेक्शन लॉ लागू कर देगा, चाहे इसके मेंबर्स कितने भी हो, चाहे इसके मेंबर्स जितने भी मेंबर हैं जो इन्फ्लुएंस हुए हैं ऑपोजिशन से, उनको डिस्क्वालीफाई कर देगा। तो राइटर कह रहे हैं अपने लिए तो आप बहुत स्पीड से काम करते हो, लेकिन जब दूसरों की बारी आती है या दूसरों में काम करना होता है, वहाँ जो है चीज़ें नहीं हो पाती हैं आपकी, ठीक है। इसके अलावा जो है एक और चीज़ राइटर यहाँ ये बता रहे हैं कि देखिए Uh, कई बार क्या होता है, जैसे यहाँ एक पूरा ना केस, आप पूरा ये पढ़ोगे ना, यहाँ पे एक केस बताया हुआ है, इसमें क्या बताया हुआ है, देखिए राइटर ने फोर्थ पॉइंट ये बताया है क्रिटिसिज्म में कि जैसे फॉर एग्जांपल आप ले लीजिए ये ए पार्टी है, ठीक है। अब ये ए पार्टी ना किसी इसके अंदर बी और सी मिले हुए हैं, ठीक है, मिल के ये पार्टी बनाई है ए और बी में, ठीक है। अब ए जो है वो क्या कर, ये तीनों मिलके पार्टी बनाते हैं, ठीक है। जो ए है ना ये आपका ओरिजिनल पार्टी है, ठीक है, और इसी का ही सिंबल है, ठीक है, इसी का ही सिंबल इस ओवरऑल इन तीनों के मिले हुए एक पार्टी पे यूज़ किया गया है। अब क्या होता है कि जो ए पार्टी है ना वो निकल के किसी और डी पार्टी पे चली जाती है, ठीक है, डी के साथ मिल लेती है और ये क्या करती है, चुपके से इलेक्शन कमीशन को बोलती है कि भैया मैं इधर से निकल रहा हूँ और मेरा जो पार्टी का सिंबल है ना, यानी ए का जो ओरिजिनल, ए कहता है अपने आप को मैं ओरिजिनल हूँ, मैं तो बी और सी के साथ मिला हुआ था, मेरी जो इस पार्टी का जो सिंबल है ना वो मेरा सिंबल है, तो आप क्या करो, आप मेरा सिंबल दे दो, ठीक है। ये एक मुद्दा है, इसमें पूरे में बताया है राइटर ने। तो अब इसमें क्या होता है, जो रूलिंग पार्टी होती है, ठीक है, अब जो रूलिंग पार्टी है ना वो क्या करती है, अब इस पर काम कौन करेगा, पहली बात तो स्पीकर को करना है, ठीक है, और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन का रोल आ गया, क्योंकि आप जो है सिंबल वगैरह कौन देता है, इलेक्शन कमीशन। डिसीजन डिस्क्वालिफिकेशन का कौन करता है, स्पीकर करता है। अब क्या है, यह मामला धीमा तब हो जाता है जब जब वो ए पर्सन है, एक मिनट, जब वो ए पर्सन है वो जो डी पार्टी, जो रूलिंग पार्टी है, इसके साथ में मिल जाता है। तो ऐसे समय में क्योंकि इसका डोमिनेंस है पार्टी में, रूलिंग में इसका डोमिनेंस है, ठीक है, तो यहाँ पे राइटर बता रहे हैं इलेक्शन कमीशन और जो स्पीकर है, स्पीकर कौन, जो इसका ही मेंबर है, और इलेक्शन कमीशन सेंटर में डी पार्टी पावर में होने की वजह से ये इसके ऊपर जो डिस्क्वालिफिकेशन का एक्शन उठना चाहिए, जो स्पीकर भी करेगा और इलेक्शन कमीशन भी करेगा डिस्क्वालिफिकेशन पे, इसको ये धीमा कर देते हैं इस प्रोसेस को। दैट मीन्स जो रूलिंग पार्टी में फ़ायदे में है, कोई और पार्टी इनके अगर जैसे ये मान लीजिए ये डी पार्टी से अगर कोई पर्सन किसी और पार्टी में जा रहा है तो तो ये तुरंत एक्शन उठा लेते हैं। अगर ए पार्टी इनके पार्टी में आ रहे हैं, कोई ए जो है इनके में आ रहा है, तो ये तुरंत एक्शन उठा लेते हैं, और ए से अगर डी में आ रहा है तो ये इसको कह देते हैं हाँ ये सही है, ये सही है, मतलब काइंड ऑफ जो है फेवर करते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल इसमें यही राइटर ने बताया, आप इसको पूरा पढ़िए, ठीक है। तो मतलब दैट दैट मीन्स गलत है ना, क्योंकि यहाँ फाइनल डिसीजन किसके हाथ में, स्पीकर के हाथ में है। स्पीकर अपने दल में जब कोई पार्टी आती है तो उसमें कुछ नहीं कहता, लेकिन अपने से पार्टी हट के किसी और पर जा रही है तो तुरंत ये बिजली की तरह काम करते हैं और ये कह देते हैं कि इसने, इस फलाना एम पी एम एल ए ने एंटी डिफेक्शन लॉ का अगेंस्ट किया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये गलत यूज़ हो रहा है। और सेम चीज़ जो है राइटर जो है पांचवी चीज़ एक और बता रहे हैं कि भैया क्या होता है, अब जैसे ये पार्टी ए है, ठीक है, ये रूलिंग में है, अब ए के और एक बी पार्टी है, ठीक है, ये ऑपोजिशन में है। अब ऑपोजिशन कई बार क्या करती है ना, इस पार्टी के जितने भी एमपी और एमएलएज है ना, उनको है ना, जो बी है ये ये कहती है कि भैया फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको और मैं एक्चुअली मैं ना देखिए इसमें ना मैं पार्टी का नाम लेना नहीं चाह रही थी, मैं ओवरऑल प्रैक्टिकली चीज़ें बताऊँ ना तो आपको और क्लियर तो होंगी, लेकिन यहाँ पार्टी का नाम लेना सही नहीं होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको इसको समझाने के लिए बताती हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल अभी बीजेपी है, ठीक है, ऑपोजिशन में कौन है, कांग्रेस है, ठीक है, लेके चलते हैं हम। अब क्या करेगी ऑपोजिशन कई बार, अभी जैसे या फिर आप पहले का एग्जाम्पल लीजिए वो ज़्यादा सही रहेगा। जैसे कांग्रेस थी पहले 2014 से पहले, और उस समय 2014 में कौन, बीजेपी आ रही थी। अब बीजेपी ने कई बार क्या किया है, इनके जो मेंबर्स हैं, जो एमपीज़ हैं और एमएलएज़ हैं, उनको बोला कि अगर आप हमारे पार्टी में आके ज्वाइन कर लोगे ना तो हम आपको क्या करेंगे, हम आपको ये मिनिस्ट्री देंगे, हम आपको इलेक्ट्रिसिटी देंगे, हम आपको इलेक्ट या फिर हम आपको फिनेंस मिनिस्ट्री देंगे, या हम आपको जो है एजुकेशन मिनिस्ट्री में रखेंगे। ये एग्जाम्पल के लिए हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल पार्टी का नेम लेकर बता रही हूँ ताकि समझ में आए। तो क्या करती है ऑपोजिशन पार्टी, कोई भी हो, ये बीजेपी कांग्रेस नहीं, कोई भी पार्टी स्टेट में भी सेंटर में भी हर पार्टी करती है। तो जो ऑपोजिशन है ना वो रूलिंग पार्टी के मेंबर्स को बुला के लोभ लुभावन वाली बात बोलती है कि अगर हम रूलिंग में आए तो हम आपको ये मिनिस्ट्री देंगे, ये मिनिस्ट्री देंगे, तो आप आके हमारे साथ जुड़ जाओ, ठीक है। तो यही सेम चीज़ हो रही है, राइटर ये बता रहे हैं, ठीक है।
इसके साथ साथ जो है तो ओवरऑल जो राइटर हैं अब इसका सोल्यूशन ये बता रहे हैं अपने अकॉर्डिंग, अपने थॉट के अकॉर्डिंग। देखिए ऐसे क्या होता है, कॉमन मैन को है ना ये दोगलापन है, कोई भी पार्टी है ना इस तरह की हरकतें जो है दोगलापन करती है जिसकी वजह से घिन आती है लोगों को, है ना। तो मैं अगर मुझसे आप पूछोगे तो मैं तो सोल्यूशन यही दूंगा, पहली बात आप टेंथ शेड्यूल को ही ख़त्म कर दीजिए और आप ना एक लॉ का पैराग्राफ बनाइए। पैराग्राफ क्या बनाइए कि अगर कोई भी पर्सन पार्टी चेंज करता है तो भाई सीधी बात है उसे मैंडेटरी होगा उसको वापस री इलेक्शन करना पड़ेगा। यानी अगर कोई मिनिस्ट्री में था और इसने पार्टी चेंज करी कि ए से वो बी में चला गया तो भाई सीधा आप नीचे चले जाओगे कैंडिडेट के फॉर्म में, आप आप मिनिस्टर नहीं हो, आप सीधे कैंडिडेट में जाओगे, वापस आपको ज़ीरो से शुरू करना पड़ेगा, आपको वॉलंटियर है पार्टी के, फिर उसके बाद आपको सीट दी जाएगी, फिर आप जीतोगे, फिर जाके आप कहीं मिनिस्ट्री में बैठोगे, बिल्कुल नीचे भेज दो, ठीक है। एक तो ये बोला। दूसरी बात ये बोली इन्होंने इन्होंने सोल्यूशन दिया है कि भैया जो भी पर्सन, ठीक है, अगर कोई भी पर्सन अगर इस तरह की चीज़ों को जो है प्रोहिबिट करता है, पार्टी को शिफ्ट करता है, तो उसको मिनिस्टरशिप ना दी जाए। यानी अगर जैसे ए ने बी पार्टी जंप कर ली तो यहाँ जाने के बाद उसको मिनिस्ट्री नहीं मिलनी चाहिए। यही तो लोग लुभावन करते हैं कि ऑपोजिशन पार्टी रूलिंग पार्टी के एमपीज़ को बुला के कहते हैं कि आप आ जाओ, हम आपको इलेक्शन मिनिस्ट्री देंगे, आपको रेलवे मिनिस्ट्री देंगे। तो राइटर यही बता रहे हैं कि सोल्यूशन होना चाहिए कि जो भी पार्टी चेंज करेगा उसको उसको मिनिस्टरशिप दे ना, ठीक है, ये चीज़ होनी चाहिए लॉ में, ये जो चीज़ नहीं है। तीसरी चीज़ ये कह रहे हैं जो आपका तीसरा है स्पीकर, ठीक है, सीधी बात है जो रूलिंग पार्टी है, जैसे फॉर एग्जाम्पल जो रूलिंग पार्टी है ना उसी का ही स्पीकर होता है, क्योंकि स्पीकर जो है उसका मेंबर है, ठीक है। तो अब क्या करता है, जब ये इसके फ़ायदे में जब मामला हो ना तो ये मामले एंटी डिफेक्शन लॉ को स्लो कर देता है। जब इसके अगेंस्ट में हो ना मामला तो एकदम बिजली की तरह जाके सोल्यूशन निकालता है। तो राइटर यहाँ स्पीकर को ये कहना चाह रहे हैं कि भैया जो स्पीकर होगा ना वो हमारे लिए एक तो इम्पार्शियल होना चाहिए और एक इंडिपेंडेंट अंपायर की तरह काम करना चाहिए, तभी जो है हम इसमें काम कर पाएंगे, ठीक है। तो ओवरऑल जो है आने वाले टाइम पे अब ये चीज़ बताइए, क्योंकि देखिए राइटर यही बता रहे हैं कि इन सभी चीज़ों में ना जो मेजॉरिटी है वो स्पीकर का काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता है। और ये चीज़, ये इसका एक सोल्यूशन ये हो सकता है, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी है ना अपने इलेक्शन से पहले है ना ये फिक्स कर दे कि भैया हमारा स्पीकर कौन होगा, और वो स्पीकर उसके उस पार्टी के कोई भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से ना हो। ये एक सोल्यूशन बताया है राइटर ने, ठीक है। यानी आप जैसे फॉर एग्जांपल आपका जैसे प्रेसिडेंट होता है, गवर्नर होता है, ये किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन से नहीं होते हैं। आप देखना पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी हो, कांग्रेस हो, कोई भी पार्टी, लोकल पार्टी जब प्रेसिडेंट और गवर्नर को अपॉइंट करती है ना, किसी ब्यूरोक्रेट को करती है या फिर किसी experienced science faculty, science field में जो भी एक्सपर्ट एक्सपर्टीज़ हैं उनको करती हैं, रहते हैं एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से। तो इससे ना एक बिना बायस्ड के काम कर सकता है बंदा। तो राइटर यही कह रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंसी से ना हो, कॉन्स्टिट्यूएंसी से ना हो वो जो स्पीकर हो पर्सन, ठीक है। इससे क्या होगा, क्रेडिबिलिटी जो है हमारी मेंटेन रहेगी, हमारी मॉरल वैल्यूज़ वैल्यू बनी रहेगी और जो आपका स्पीकर है वो सही तरीके से जो है काम कर पाएगा। तो ये ओवरऑल ओवरऑल आर्टिकल था। Thank you.